So THX एक ऐसा technology युक तो audio तरंग है जो आपको 7.1 टाइप का surround sound effect with realistic and dupe जाने वाला audio देता है जिसमें while gaming आपको enemy footsteps, आपका teammate जो pass होते हुए भी revive करने pair नहीं हिला रहा है दूर चल रहे गोलाबारी और बाकी gaming के दुनिया के अजीबो गरीब सारे sounds more accurate and rich sound effects के साथ आपके कानों में ठूसा जाता है by THX So ये एक गंभीर technology है जिसको boat वालों ने इस neckband which is boat rockers 378 में ठूसा है एक और महत्वपूर्ण बात मुझे ऐसा बताया गया है कि ये इंडिया का पहला special bionic sound tuned THX neckband भी है So it's exclusive only इसके साथ साथ कुछ और भी खासियत हैं जिस पे चल रहे इस समचार पे हम चार आचार के साथ विचार करते हैं So ये है rockers 378 by boat recently launched on amazon at a launch price of 14.99 बट फिलाल इसका price is 12.99 ओनली बाकी बातें इसको बक्से से बाहर निकालते हुए करते हैं So बक्से में आपको पहला तो मिलेगा ये neckband इसको करते हैं side क्योंकि पूरा वीडियो इसको ही देखना है आपको बाद में अंदर में extra pair of ear tips, अलग-अलग कान के छिद्रों के लिए, charger and कुछ आपके and हमारे जमीन के papers So मेरे हिसाब से इसके पहले हुए THX के introduction से आपको ये तो मालुम पढ़ी गया होगा कि ये neckband specially made for gaming and उससे related सारे तरंगों के लिए इसको बनाया गया है इसके साथ-साथ इस THX में चार चांद को चिपकाने के लिए इसमें low latency mode भी दिया गया है which is 65ms So gap काफी कम रहेगा audio के होने and तुमारे कान में उसके होने के बीच में and I personally used both modes, normal and beast mode and difference महसूस करने लायक है Normal mode and beast mode में with THX आपको ज़्यादा clear sound मिलता है base and treble का balance काफी अच्छा है normal में ज़्यादा मज़ा नहीं आएगा अगर आप beast mode में कुछ minute बिताते हैं तो and इन दोनों खासियतों के लिए आपको अपने neckband को beast mode में सरकाना होगा physically जिसके लिए just click on this last button इसको press करते ही कानों में beast mode बोलेगा अंदर बैठा आदमी and फिर आप space में घूम जाओगे slowly बाकी build is okay पूरा plastic का है and पीछे की तरफ rubber grip मिलेगा वैसे भी एक collar के अंदर चला जाएगा क्या ही फरक पड़ता है दोनों sides में से एक side में आपको पूरा control मिलेगा दूसरा side बस balance बनाये रखने के लिए counterweight का काम करता है earplugs magnetic हैं सो chip के रहेंगे एक दूसरे से neckband का busy side you will get total 4 buttons जिसमें से first में beast mode है जिसमें हम पहले ही discuss कर चुके हैं so gaming के time इसको on करना मत भूलना second and last button is for audio control and beach में जिसमें boat ने अपना चाप छोड़ा है वो multi function button है and can be used for play, posh, bluetooth connect, answer and end call इन सब के लिए now let's have list of other खासियत जिसमें पहला है कि ये IPX 5 से लिप्टा हुआ है so पानी proof है पूरा तो नहीं बट कुछ हट तक proof रहेगा ये आता है fast charging के गुणों के साथ so like 10 minute में approach 15 घंटे के लिए ये तयार हो जाएगा वैसे भी एक बार full charge होने पर ये approach 25 घंटे तक music playback दे सकता है आपको charging के लिए आपको इसमें USB type का point मिलेगा जिसको भरने के लिए आप इनके charging wire को use कर सकते है and मेरे हिसाब से इस थोड़ा small type wire इससे थोड़ा बड़ा वो दे सकते थे but it's fine next इसमें Bluetooth 5.1 मिलेगा with 200 mAh of battery जो 25 घंटे का वादा देता है आपको next इसमें आपको मिलेगा 11 mm का drive so थोड़ा छोटा है but output is good अगर और बड़ा होता तो शायद और भी अच्छा output मिलता but again आपको ये सोचना चाहिए कि आप इसके लिए 12.99 रुपीज पे कर रहे हैं इतने में एक normal neckband आता है but boat ने इस neckband में आपको THX का भी साथ दिया है so मेरे हिसाब से it's a good deal अगर आप एक neckband सस्ते में ढूंड रहे है with some extra पानी पूरी टाइप features so इस option को आप choose कर सकते हैं आपका क्या कहना है comment में हमें जरूर बताएं तब तक के लिए thanks for watching